Hey guys, welcome back to another video तो guys, आज अपन करने वाले हैं Logitech Hero 502 का review ये रहा मेरा gaming mouse and guys, अगर आप मेरे चैनल पे new हो तो आप लोगों को एक चीज बताना चाहूँगा मैं एक live streamer हूँ, मैं daily live stream करता हूँ, gaming करता हूँ तो जितने भी products हैं, जो मैं daily use करता हूँ, streaming के लिए, gaming के लिए उनको मैं पहले 6-7 महीने use करता हूँ, उसके बाद उनका review डालता हूँ जैसे कि ये वाला जो headphone रेडिकेर का Cosmos 7.1, इसको मैंने एक साल use किया उसके बाद इसका review डाला है तो भाई लोगों इस मामले में आप मुझे trust कर सकते हूँ, मैं उन tech reviewers की तरह नहीं हूँ जिन्होंने product लिया या उनको product मिला, एक video बनाई और काम घतम बिना use किये तो let's begin the video and guys, अगर आप new हो मेरे चैनल पे अभी तक आपने subscribe को बटन नहीं दबाया तो hit that subscribe button, let's go तो guys पहले थोड़ी technical बात कर लेते हैं, इसमें आता है एक optical sensor 16000 तक की DPI को support करता है वो sensor first of all 16000 की DPI बहुत ज़ादा हो जाती है, अगर आप 16000 पे करोगे और उसके बाद अपना computer use करने की कोशिश करोगे बहुत मुश्किल हो जाएगा gamers जो होते हैं जो FPS games खेलते हैं, वो जादा तर low DPI पे खेलते हैं, low sensor पे खेलते हैं, क्योंकि उसमें aim थोड़ा better लगता है अगर आपकी DPI बहुत ज़ादा होगी तो aim लगाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, but on paper 16000 तक की DPI को ये mouse support करता है तो guys एक और important point ये है कि ये सिरफ right hand वाले लोगों के लिए है, अगर आप lefty हो, अगर आप left hand से लिखते हो, left hand से games खेलते हो, तो sadly ये वाला mouse आपके लिए नहीं बना है ergonomically wise guys ये mouse बहुत ही प्यारा है, मतलब अगर आपके हाथ छोटे हैं, आपके हाथ जादा बड़े नहीं है, तो ये बहुत easily fit हो जाएगा, बड़े हाथ भी हैं तो भी अराम से adjust कर सकते हो, मतलब ऐसा लगता है कि ये mouse आपके हाथों के लिए ही बना था, इतना perfectly आपके हाथ में ये fit हो जाता है, हाँ, तो guys एक cool feature इस mouse का जो मुझे बहुत अच्छा लगता है, वो है free scrolling, यहाँ पे एक button दिया गया है, lock का, ये कोई dedicated button नहीं है, mouse से related, ये lock का button है, जब आप इसको दबाओगे, तो ये mouse का ये जो scroll वाला villain है, ये free scrolling करेगा, ये देखो, चलता रहेगा ये देखो भाई लोगो, ये चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा, काफी देख तक चलता है, मैं एक बार फिर से दिखाएता हूँ आप लोगो, ये देखो, अगर मैं इसको अभी बंद कर दू, उसी वक्त रुख जाएगा, तो guys, जैसे कि ये mouse है, थोड़ा gaming centric mouse से तो इन्होंने company वालोंने RGB दे ही दिये, finally तो आप देख सकते हो, एक G का logo जो इनका main logo है, company का, वो glow होता है, बाकी और कुछ RGB नहीं है, अगर कोई सस्ता वाला mouse भी अगर आप लेने जाओगे, let's say, red gear का, या फिर, तो उसमें भर भर के आपको RGB मिलेगी, लेकिन इसमें इ गलत लगती है कि इसके जो दूसरे model है Logitech वालों के, जो इससे थोड़े सस्ते बढ़ते हैं, ये mouse अगर आप Amazon पे लेने जाओगे, तो currently I think 4,000 रुपे तक का मिलेगा, बट इसके जो दूसरे model हैं, जो इससे थोड़े सस्ते बढ़ते हैं, उनमें किसी में भी, किसी में भी भाई, ब्रेडिट केवल नहीं दी गई है, ये Logitech ने बहुत गलत किया, अगर मेरा budget इतना नहीं है, अगर मैं कोई दूसरा mouse इनका prefer करना चाता हो, मैं नहीं ले सकता, मुझे ब्रेडिट केवल वाला अगर mouse चाहिए, तो भाई, मिरको यही लेना पड़ेगा, इससे नीच एक आधे model में तो ब्रेडिट केवल अड़ करो यार, gaming mouse बना रहे हो आप लोग, तो guys company ने एक चीज़ और बोली है, इस mouse के लिए कि इसका जो sensor है, optical sensor बहुत ही efficient है, बहुत ही कम power use करता है, guys मेरे ही साब से इस mouse की efficiency, इस mouse का जो sensor है, इसकी efficiency तभी पता चलती properly, जब यह wireless होता अब यह wireless नहीं है, तो इसको proper light मिल रही है, पूरी power मिल रही है, जिससे हम पता भी नहीं लगा सकती है, कितनी efficiency दे रहा है, अगर यह wireless होता है, इसमें batteries डलती है, इसमें cell डलते है, तब पता चलता है कि वो batteries कितना लंबा last करती है, तो भाई लोगों इसमें काफी सारे button लॉक हो गया, जैसे कि मैंने बता इसको दबाओगे तो यह free scrolling करेगा, यह वाला जो बटन है guys, यह profile switch करने के लिए, अगर आपने let's say 2 profile बना रखी हैं इनके software में, तो आप switch कर सकते हो easily, यहाँ पे जो बटन दिये वे हैं top पे, यह दो बटन हैं आपके DPI change करने के लिए, आ आप set कर सकते हो DPI इनके software में, वो भी मैं बता दूँगा कैसे करते हैं, side में दो बटन दिये वे हैं, side में दो बटन usually होते हैं, अगर आप web browser यूज़ कर रहे हैं तो आपको let's say पीछे जाना है एक page, पीछे वाला बटन दबा दो, आपको let's say आगे जाना है तो आप आगे बटन दबा दो, but ये वाला बटन में यूज़ करता हूँ, discord के लिए वहाँ पर easily अगर मुझे deaf in करना है तो मैं यहां से click करता हूँ, और सीधा काम हो जाता है, customizable button है, और इसमें एक बटन और दे रखा है नीचे की side, वो है आपका DPI shift करने के लिए, let's say आपको एकदम से low D DPI पर जाना है, let's say आप को PUBG PC game खेल रहे हो, और आपने काफी high DPI पर अपनी बंदूग चला रहे हो, लेकिन आपको sniper मिलगी और आपको एकदम से sniper के लिए low DPI चाहिए, low sensei चाहिए, तो आप एकदम से ये वाला button hold करके रखो, आपकी जो DPI है वो बहुत कम हो जाएगी, और उस हिसाब से अब आप shot मार सकते हो, ये वाला mouse आता है, एक dedicated box के साथ, ये रहा इनका box, इसमें आते हैं weights, जिनको नहीं पता weights के आते हैं मैं दिखा देता हूँ, तो guys ये रहा, कुछ इस type को दिखता है, ये हैं इनके weights, ये वाले जितने भी weights हैं, छोटे छोटे छोटे, इ यहां पर आपके सारे के सारे weights आजाएंगे, weights काम आते हैं guys, थोड़ा अगर आप माउस को थोड़ा heavy बनाना चाहते हो, लेटसे आप कोई sniper चला रहे हो, बड़ी वाली है, कोई shotgun चला रहे हो, आपको really feel चाहिए कि हाँ ये एक heavy gun है, तब आप इसमें थोड़े weights बढ़ा सकत चलो आपको पूरी कहानी बता देते हैं, तो guys मेरको जो Logitech Hero 502 माउस मिला था, वो मिला था November में पिछले साल, उसको मैंने use किया, 6-7 मीने अराम से चला, मस चला, लेकिन उसमें एक issue आने लग गया, double clicks का, ये जो आप देख रहे हो ना, left click, इसमें मैं एक बार click करता था और service center है, easily मिल जाएगा, अगर किसी को नहीं पता तो, काफी जगाओं पे, 3-4 जगाओं पे, बट मैं इसको narrow place लेके गया था, जो लोग डेली में रहते हैं, उनको पता होगा, narrow place market के बारे में, India's biggest PC components market है, तो वहाँ पे मैंने इसको दिया, उन्होंने मेरको 15 दिन का time दिया थ तो इस मामले में, Logitech को भाई, salute करना चाहूंगा, service काफी अच्छी है, गाईज, mouse जो है, वो 2 साल की warranty के साथ आता है, अगर आपका कुछ इशू आ भी रहा है mouse में, तो आप easily replace करा सकते हो, बट गाईज, एक चीज बताना चाहूंगा, मैंने जितना notice किया, personally, 6-7 महीने में भाई, इसमें double clicks का इशू आने लग गया, यह चीज मैंने face की है, अब पता नहीं, यह सब mouse में होता है, यह सरफ इसी में हुआ है, आप लोग अपने reviews बता सकते हो, भाई, अगर कोई use करता है, यह mouse तो किसी ने यह double click वाला issue face किया, यह नहीं किया, यह Logitech कर कोई दूसरा mouse यूज करते हो, उसमें यह वाला issue आया या नहीं आया मुझे बता सकते हो, बट मेरा review यही है कि 6-7 महिने यूज करने के बाद इसमें issue आ गया, बट replacement करा सकते हो, अगर आपके कोई issue आता है, दो साल तो company आपको support देगी ही देगी, तो यह था guys मेरा review, I hope आप लोग को video पसं मिलते हैं अगली वीडियो में, आपका सकल भाय भी signing off, जैहिन वंदे मात्रा